दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है धार्मिक आंदोलन, जिसमें जैन धर्म से संबंधित प्रश्न है। तो दोस्तों, पहला प्रश्न है, जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए? तो दोस्तों, जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल 24 तीर्थकर हुए। दूसरा प्रश्न है, जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर एवं संस्थापक कौन है? तो दोस्तों, जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर ऋषभदेव ही हैं और जैन धर्म के संस्थापक भी ऋषभदेव हैं। तो दोस्तों, दूसरा प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऋषभदेव। जैन धर्म के दूसरे तीर्थकर कौन है? तो दोस्तों, जैन धर्म के दूसरे तीर्थकर अजीतनाथ हैं। कौन है? अजीतनाथ। जैन धर्म के दूसरे तीर्थकर अजीतनाथ। अब अगला क्वेश्चन है कि बाईसवें तीर्थकर नेमिनाथ का प्रतीक चिन्ह क्या है? तो देखिए, बाईसवें तीर्थकर, बाईसवें तीर्थकर का नाम भी दे दिया कि नेमिनाथ, और इनका प्रतीक चिन्ह क्या है? तो दोस्तों, बाईसवें तीर्थकर नेमिनाथ का प्रतीक चिन्ह नील कलम है, नील कलम। और जैन धर्म के दूसरे तीर्थकर अजीतनाथ का प्रतीक चिन्ह हाथी, जिसे गज कहा जाता है। जैन धर्म के दूसरे तीर्थकर अजीतनाथ का प्रतीक चिन्ह हाथी और बाईसवें तीर्थकर नेमिनाथ का प्रतीक चिन्ह नील कलम। और जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर ऋषभदेव, ऋषभदेव, ऋषभदेव का प्रतीक चिन्ह है साण, जिसे वृषभ के नाम से भी जाना जाता है। और अब अगला क्वेश्चन है कि तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ, देखिए बता दिया कि पार्श्वनाथ कौन से तीर्थकर है, तो तेईसवें तीर्थकर, तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह क्या था? तो दोस्तों, तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह सर्प था। क्या था? तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ का प्रतीक चिन्ह सर्प था। दोस्तों, अगला प्रश्न है, जैन धर्म के अंतिम तीर्थकर कौन है? जैन धर्म के अंतिम तीर्थकर कौन है? तो दोस्तों, जैन धर्म के अंतिम तीर्थकर महावीर स्वामी है। अब महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह सिंह, सिंह या मतलब शेर, जिसे सिंह भी कहा जाता है, शेर भी कहा जाता है। तेईसवें तीर्थकर का प्रतीक चिन्ह सर्प, बाईसवें तीर्थकर नेमिनाथ का प्रतीक चिन्ह नीलकलम और जैन धर्म के दूसरे तीर्थकर अजीतनाथ का प्रतीक चिन्ह हाथी, जिसे गज भी कहा जाता है। और जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर ऋषभदेव का प्रतीक चिन्ह साण है। तो चलिए आगे चलते हैं। महावीर का मूल नाम क्या था? तो दोस्तों, महावीर का मूल नाम क्या था? तो महावीर का मूल नाम वर्धमान था। क्या था? वर्धमान था। महावीर कौन थे? तो महावीर जैन धर्म के चौबीसवें एवं लास्ट तीर्थकर थे। अगला है, महावीर ने जैन संघ की स्थापना कहाँ की? तो दोस्तों, महावीर ने जैन संघ की स्थापना पावापुरी में की। कहाँ की? पावापुरी में। पावापुरी में महावीर का जल मंदिर है जो पावापुरी में स्थित है और पावापुरी में ही महावीर की मृत्यु हुई। अगला क्वेश्चन है, महावीर स्वामी के अनुयायी क्या कहलाते थे? तो दोस्तों, महावीर स्वामी के अनुयायी जैन कहलाते थे।
अगला क्वेश्चन है, पार्श्वनाथ के अनुयायी क्या कहलाते थे? तो दोस्तों पार्श्वनाथ के अनुयायी निर, निर्ग्रंथ कहलाते थे। अगला क्वेश्चन है, महावीर महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह क्या था? महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह शेर था, जिसे सिंह भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि महावीर स्वामी का जन्म मतलब 540 ईसा पूर्व में कहाँ हुआ? तो देखिए महावीर स्वामी का जन्म बता दिया कि 540 ईसा पूर्व में हुआ था, लेकिन कहाँ हुआ था तो देखते हैं। महावीर स्वामी का जन्म 540 ईसा पूर्व में वैशाली के कुंडग्राम में हुआ था। महावीर स्वामी का जन्म 540 ईसा पूर्व में वैशाली के कुंडग्राम में हुआ था। अगला प्रश्न है, महावीर स्वामी के पिता का क्या नाम था? तो दोस्तों महावीर स्वामी के पिता का नाम, महावीर स्वामी के पिता का नाम सिद्धार्थ था। क्या था? सिद्धार्थ था। महावीर स्वामी के पिता का नाम सिद्धार्थ था। अगला प्रश्न है, महावीर स्वामी का नाम क्या था? महावीर स्वामी की माता का, ओ सॉरी सॉरी, महावीर स्वामी की माता का नाम क्या था? तो दोस्तों महावीर स्वामी की माता का नाम त्रिशला था। महावीर स्वामी की पिता का नाम सिद्धार्थ था। महावीर स्वामी की माता का नाम त्रिशला था। अगला प्रश्न है, भगवान महावीर के प्रथम शिष्य कौन था? मतलब महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? तो दोस्तों भगवान महावीर का प्रथम शिष्य जमाली था। कौन? जमाली। जैन भिक्षुओं को नग्न रहने की शिक्षा किसने दी? दोस्तों जैन भिक्षुओं को नग्न रहने की शिक्षा महावीर ने दी। किसने दी? महावीर ने। जैन भिक्षुओं को नग्न रहने की शिक्षा महावीर ने दी। अच्छा, जैन भिक्षुओं ये तो हो गया। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान को क्या कहा गया है? तो दोस्तों जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान को कैवल्य ज्ञान कहा गया है। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान को कैवल्य ज्ञान कहा गया है। अगला प्रश्न है, जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण सिद्धांत क्या था? जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण सिद्धांत क्या था? तो दोस्तों जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण सिद्धांत अहिंसा था। क्या था? अहिंसा था। अगला प्रश्न है, जैन धर्म का त्रिरत्न क्या कौन कौन से हैं? जैन धर्म के त्रिरत्न कौन कौन से हैं? तो दोस्तों जैन धर्म के त्रिरत्न पहला है सम्यक श्रद्धा, दूसरा है सम्यक ज्ञान और तीसरा है सम्यक आचरण। तीन है जैन धर्म के त्रिरत्न, तीन है सम्यक श्रद्धा और सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण। अगला प्रश्न है, जैन धर्म के मौलिक ग्रंथ को क्या कहते थे? तो दोस्तों जैन धर्म के मौलिक ग्रंथ को पूर्व कहते थे। क्या कहते थे? जैन धर्म के मौलिक ग्रंथ को पूर्व कहते थे। अगला प्रश्न है, महावीर स्वामी की मृत्यु किस ईसा पूर्व में हुई? तो दोस्तों महावीर स्वामी की मृत्यु चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में हुई। और महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था? तो 540 ईसा पूर्व में। मतलब महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था? 540 ईसा पूर्व में। मृत्यु कब हुई? तो चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में। अगला है, रुक जाइए रुक जाइए, दिख नहीं रहा ना। हम्म।
अगला है, भारत में जैन धर्म का कौन सा संप्रदाय फैला था? तो दोस्तों भारत में जैन धर्म का दिगंबर संप्रदाय फैला था। दिगंबर कौन सा संप्रदाय? दिगंबर संप्रदाय। अगला प्रश्न है, जैन धर्म का सबसे बड़ा केंद्र कहाँ था? तो दोस्तों जैन धर्म का सबसे बड़ा केंद्र कहाँ था? चंपा नगरी। जैन धर्म का सबसे बड़ा केंद्र चंपा नगरी। जैन धर्म का सबसे बड़ा केंद्र चंपा नगरी। अगला है, महावीर स्वामी ने अपन, रुक जाइए रुक जाइए ए भाई, महावीर स्वामी ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो दोस्तों महावीर स्वामी ने अपना प्रथम उपदेश राजगीर में दिया था। कहाँ दिया था? राजगीर में। महावीर स्वामी ने अपना प्रथम उपदेश राजगीर में दिया था। अगला है, श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की मूर्ति किसने बनवाया? तो दोस्तों श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की मूर्ति चामुंड राय ने बनवाया। किसने? चामुंडे राय ने। अगला प्रश्न है, जैन तीर्थंकरों के पांच मंदिरों का निर्माण किस शासक ने करवाया? जैन तीर्थंकरों के पांच मंदिरों का निर्माण किस शासक ने करवाया? तो दोस्तों जैन तीर्थंकरों के पांच मंदिरों का निर्माण चंदेल शासकों ने करवाया। किसने करवाया? चंदेल शासकों ने। अगला प्रश्न है, महावीर स्वामी ने किस भाषा का प्रचार माध्यम बनाया? प्रचार का माध्यम बनाया। किस भाषा को प्रचार का माध्यम बनाया? तो दोस्तों महावीर स्वामी ने प्राकृत भाषा को प्रचार का माध्यम बनाया। अगला प्रश्न है, जैन धर्म कौन कौन सा संप्रदाय में बांटा था? तो दोस्तों जैन धर्म श्वेतांबर एवं दिगंबर संप्रदाय में बांटा था। कौन कौन से संप्रदाय? तो श्वेतांबर एवं दिगंबर संप्रदाय में बांटा था। अगला, महावीर स्वामी को ज्ञान की प्राप्ति जृंभी ग्राम के निकट ऋजुपालिका नदी के तट पर हुआ।